आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमें क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Reflection of the point alpha beta gamma in the X Y plane is. So हम यहाँ पे एक XY-plane फॉर्म कर लेते हैं। सो ये हमारी वाई एक्सिस हो गई और ये हमारी एक्स एक्सिस हो गई, और हमें जेड वाला जेड एक्सिस कौन सी होती है हमारी, जेड एक्सिस हो जाएगी हमारी ये वाली। तो ये जेड हो गई, ये वाई हो गई और ये एक्स हो गई। सो यहाँ पे हमें गिवन है कि XY-plane, सो XY-plane हमारा कौन सा होता है, XY-plane हमारा हो जाएगा ये वाला प्लेन हमारा XY-plane हो जाएगा। सो, अब हमें गिवन है कि XY-plane के मिरर इमेज हमें फाइंड आउट करना है और हमारे पॉइंट क्या गिवन है, ये हमारा क्या हो जाएगा, XY-plane हो जाएगा। सो, अब हमें गिवन, एक पॉइंट गिवन है alpha beta gamma और इसकी हमें रिफ्लेक्शन फाइंड आउट करनी है। सो, हमारा जो पॉइंट है वो है alpha comma beta comma gamma. अगर हम XY-plane में से देखते हैं सो हमारी alpha और beta की जो टर्म होगी वो हमारी ऑलवेज पॉजिटिव होगी, और मान, हम मान लेते हैं अगर ये हमारा एक प्लेन है और ये पॉइंट हमारे यहाँ पे गिवन है A comma B comma C, so जितना ये डिस्टेंस होगा प्लेन से लेकर उतना ही उसकी जो इमेज बनेगी वो उतने ही डिस्टेंस पे अपोजिट साइड पे बनेगी। सो हम बोल सकते हैं alpha और beta की वैल्यू पॉजिटिव होगी तो यहाँ पे ले सकते हैं alpha beta, और gamma की वैल्यू हमारी नेगेटिव हो जाएगी क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में चली जाएगी जेड एक्सिस के। सो यहाँ पे gamma जो हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस ऑफ gamma. सो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, alpha beta minus gamma, that means option number 4 हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।